तो चलिए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं LESSON 56। यहाँ पे हम लोग देखेंगे use of adverb of time. ठीक है, Adverb of Time का कैसे इस्तेमाल किया जाता है वो हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। So look at the following, और उसके बाद हम लोग एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे। आज रात एक सभा है। There is a meeting tonight. ठीक है, तो आइए। अगले सप्ताह एक पार्टी है। There is a party next week. अगले सप्ताह नेक्स्ट वीक। आज रात टुनाइट। मैंने गत माह उसे देखा है। I saw him last month. गत माह मतलब पिछले महीना, लास्ट मंथ। वह आज शाम आएगा। He will come this evening, या आप टुडे इवनिंग भी बोल सकते हैं। इन वाक्यों से कार्य के होने या करने के समय टाइम का बोध होता है और तब this, next, last के पहले इन या एट का प्रयोग नहीं होता। याद कर लें। नाउ अब के स्थान पर, then तब, जस्ट then तभी, टुडे आज, टुमारो कल, येस्टरडे कल बीता हुआ मतलब पिछले दिन, सून जल्दी, शॉर्टली जल्दी, जस्ट अभी, जस्ट now तुरंत, अभी अभी, नाउअडेज आजकल, these days आजकल, स्टिल अभी तक, येट अभी भी, एज येट अभी तक और टुनाइट आज रात। इस तरह से हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो इसको अच्छे से लिख लीजिए। अभी हम लोग एक्सरसाइजेस सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से सेंटेंसेस बनाया जाता है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं Exercise 56, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। कल एक मैच है। Tomorrow is a match. आज रात एक पार्टी है। आज रात, टुनाइट is a party या there is a party tonight. ठीक है, दोनों तरह से आप लिख सकते हैं। शाम को एक भोज है। शाम मतलब इन द इवनिंग, भोज डिनर। ठीक है, There is a dinner in the evening, ठीक है। आज शाम एक चाय पार्टी है। There is a tea party this evening, ठीक है। दोपहर में एक क्लास है, दोपहर एट नून बोलते हैं। There is a class in the afternoon, ठीक है। या इसको हम लोग ये भी कह सकते हैं, एक मिनट वेट कीजिएगा, इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं। There is a class at noon, ठीक है। दोनों तरह से आप बोल सकते हैं। अच्छा, मैं आज सुबह आया, आई केम दिस मॉर्निंग, ठीक है। या इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं, आई केम टुडे मॉर्निंग। वह आज शाम लौटेगा, ही विल रिटर्न, शाम को लौटेगा, टुडे इवनिंग, ठीक है। तुम अगले सप्ताह जाओगे, you will go next week. Rani आज रात आएगी, Rani will come today, अच्छा आज रात, टुनाइट, ठीक है। रमेश गत सप्ताह आया, गत सप्ताह मतलब last week, Ramesh came last week. वे अगले माह दिल्ली जाएंगे, they will go Delhi next week, ठीक है। अच्छा अगले माह है ना, तो नेक्स्ट मंथ। हम लोग गत सप्ताह नेपाल में थे, we were in Nepal last week, ठीक है। रानी आज खेलेगी, Rani will play today. Hamid ने कल पत्र लिखा, Hamid wrote a letter yesterday, ठीक है। वह आजकल बीमार है, He is ill today. वह अभी भी नहीं लौटा है। He still hasn't returned. मैं अगले सप्ताह, अच्छा यहाँ पटनी नहीं पटना होगा, मैं अगले सप्ताह पत्नी जाऊँगा नहीं होगा, मैं अगले सप्ताह पटना जाऊँगा। I will go to Patna next week. ठीक है, तो इस तरह से आप Adverb of Time से सेंटेंसेस बना सकते हैं।